hello friend, जैसे कि देख पा रहे हैं आज मेरे पास आई है TVS Victor three valve का इंजन है और गाड़ी इतना ज़्यादा इरिटेट कर रही है, कस्टमर भी परेशान है और हम भी परेशान है। दो तीन मरतबा इस तरह से, मतलब कुछ ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है, बट जिस तरह से प्रॉब्लम कर रही है बहुत ही मतलब क्रिटिकल प्रॉब्लम है। गाड़ी फ्रंट साइड से कहीं खटखट से sound कर रही है, कहाँ से अभी प्रॉब्लम मुझे पता चला जब हम सोचे कि आप भाइयों को पता, ये जो प्रॉब्लम आपको बता देता कि कल रख के आपके पास भी अगर गाड़ी पहुंचती है और कौन-कौन की गाड़ियों में इस तरह से प्रॉब्लम करती है उसके बारे में बता देंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो है, कस्टमर इतना ज़्यादा इरिटेड है, इसके फ्रंट साइड से sound आ रहा है, जबकि देख पा रहे हैं इसके जो फ्रंट का हम वाइजर भी खोल के इसको सही किए, मेडगार्ड सोच रहे थे थोड़ा सा क्रैक था इससे, इसलिए सोच रहे थे इसमें sound आ रहा होगा। नया इसका जो मेडगार्ड मैंने रिप्लेस कर दिया, फिर भी इसका sound क्लियर नहीं हुआ। यहाँ तक कि इसकी मैंने फ्यूल टैंक उतार के देखा, क्योंकि बहुत से बार जो होता है फ्यूल टैंक का जो फ्यूल गेज होता है वो टैंक में टच होता है, खटखट से sound करता है। उसको मैंने खोल के रिपेयर करके देखा, बट कहीं से sound का सोल्यूशन नहीं आ रहा है। जबकि मैंने सारे नट बोल्ट को टाइट किया, इधर सारा मतलब कंप्लीट सारा चीज़ को चेक कर लिया, बट जिसका जो मेन जो रीज़न था वो बहुत कन्फ्यूजन वाला सिचुएशन था। ये सिर्फ sound आता था सिर्फ डिवाइडर में, और उसके वजह से जो बहुत से भाई जो कन्फ्यूजन हो जाते हैं, फ्रॉक वगैरह के ग्रीसिंग कर देते हैं और sound क्लियर नहीं होता और थोड़ी सी जो प्रॉब्लम हो जाती है इतना ज़्यादा क्रिटिकल लगने लगता है कस्टमर को भी, और मैकेनिक भाई प्रॉब्लम को पकड़ नहीं पाते। सबसे इंपॉर्टेंट आपको बताएंगे प्रॉब्लम कहाँ से और किस किस गाड़ियों में इस तरह से प्रॉब्लम आती है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए, एक एक प्रोसेस के बारे में बता देंगे। चलिए फट से वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि पर डे इसी तरह से टेक्निकल वीडियो लाते रहें। चलिए फट से आपको दिखाते हैं कहाँ से प्रॉब्लम है। तो दोस्तों इन सब गाड़ियों में जब भी फ्रंट साइड से आवाज़ आए तो आप बैरिंग वगैरह ना खोलें, बैरिंग से वो sound नहीं होता, वो डिस्क से sound होता है। यहाँ से देखिए किस तरह से sound कर रही है, यही sound कर रही थी और एक्चुअल प्रॉब्लम पता नहीं चल पा रहा था। ये किन किन गाड़ियों में होता है वो बता देते हैं जो मैंने फेस किया है। सबसे पहले सुजुकी एक्सेस में आएगा और फिर ये सुजुकी जो या बर्गमैन है उसमें आएगी आएगा ये प्रॉब्लम, और एक जो Apache RTR है उसमें भी ये प्रॉब्लम आता है, क्योंकि जब भी ये प्रॉब्लम आता है Apache RTR में इतना ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। क्यों कन्फ्यूजन होता है कि Apache RTR का जो फ्यूल टैंक है उसके इस साइड भी एक पैनल लगा हुआ है और लेफ्ट साइड भी एक पैनल लगा हुआ है। तो उसमें बहुत से बार होता है कि सिक्का वगैरह चला जाता है, कंकड़ वगैरह चला जाता है, तो डिवाइडर में वो भी झंझनाहट होता है पैनल साइड से, बट वहाँ का प्रॉब्लम हम लोग सेटिस्फाई नहीं हो पाते हैं कि एक्चुअल प्रॉब्लम यहाँ से है या पैनल से है। उसके वजह से मैंने बहुत से बार टैंक को ओपन करके उसके पैनल को खोल के क्लीन किया कि पैनल के अंदर कुछ होगा, बट वहाँ से प्रॉब्लम नहीं होता है, प्रॉब्लम होता है इस जगह से। देखिए यहाँ से ये देखिए घट घट आवाज़ कर रहा है। तो इसी को आज हम सॉल्व करेंगे। ये सॉल्व कैसे होगा, यहाँ पे एक रबर इंस्टॉल करना पड़ेगा जब ही ये सॉल्व होगा। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए हमको Disc caliper कंप्लीट खोलना पड़ेगा और किस तरह से इसका सोल्यूशन निकालेंगे ताकि ये फिर नेक्स्ट टाइम टाइम से sound ना करे। बहुत से बार होता है कि डिस्क की पत्ती दब जाती है, तो वो पत्ती दबी नहीं है, यहाँ पे एक रबर होता है जो गिर गया, जिसकी वजह से ये देखिए इतना ज़्यादा sound, ये सिर्फ नॉर्मल रास्ते में सही चलती है, बट जैसे डिवाइडर में जाएगी खट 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 इस तरह से sound मारेगी। मतलब क्रिटिकल प्रॉब्लम है, जल्दी समझ में नहीं आता, इसलिए हम वीडियो बना दिए। वीडियो में एंड तक बने रहिए, एकदम एक एक प्रोसेस के बारे में आपको समझा देंगे। तो ये फाइव के एल की लूज करते हैं, बारह का गोटी लूज करते हैं, फिर आपको बाहर ला के दिखाते हैं। और बहुत से भाई को रबर नहीं मिलता अलग से, मैंने ये बहुत से बार ट्राई किया है कि अलग से रबर नहीं मिलता है तो क्या आप जुगाड़ लगाएँ, कैसे आप कर सकते हैं इसको क्लीन और सही कैसे कर सकते हैं, क्योंकि रबर आफ्टर मार्केट नहीं मिलता है, नहीं सर्विस सेंटर में मिलता है, कंप्लीट डिस्क पैड साथ में ख़रीदना पड़ता है। तो चलिए इसके दोनों स्क्रू रिमूव करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो एक ऊपर स्क्रू एक नीचे स्क्रू, दोनों को रिमूव करेंगे। अंदर फाइव का एल की बोल्ट है उसको भी रिमूव करेंगे। तो ये हमारा आसानी से खुल जाएगा। ट्वेल्व एम एम का दो बोल्ट ओपन करना है, फिर ये जो इसको सॉल्व करेंगे। चलिए फट से इसको ओपन करते हैं। तो दोस्तों बोल्ट इसको ओपन कर लिया, अब डिस्क कैलिपर को बाहर ले लेंगे। देखिए पैड के कंडीशन प्रॉपर है। अब इसके एल की बोल्ट को कंप्लीट बाहर निकालते हैं। तो दोस्तों इसको ओपन कर लिया। अब इसका जो Disc break का प्लेट होता है ब्रेकेट, इसको बाहर निकालेंगे। ये बाहर निकल गया। अब ये sound जो एक्चुअल आ रहा था यहाँ से आ रहा था, पकड़ो डिस्क कैलिपर वो ऊ, और ये देखिए यहीं से sound आ रहा था। तो दोस्तों इसमें हमको सिंपली करना का है, ये देखिए हम भी अभी ट्राई किए हैं जो सर्विस सेंटर या आफ्टर मार्केट कहीं पे रबर नहीं मिला, तो ये जो हम एक बाइक से खोल के इसमें लगा रहे हैं, आफ्टर मार्केट इसको यूज कर रहे हैं, और ये आपको जल्दी नहीं मिलेगा। और बहुत से भाई की ये शिकायत आता है मेरे पास, तो पर डे इस तरह से मतलब आता है इशू कि फ्रंट से साइड से इस तरह से आ रहा है। तो हम लोग क्या करते हैं, इस पर रबर दूसरा कोई अदर रबर डालते हैं, बट अभी वीडियो बनाना था इसलिए इसको जो एक्चुअली इसका रबर है इसी तरह से रहता है और इसी को इंस्टॉल करेंगे और हमारे जो sound क्लियर हो जाएगा। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए इसके बैक साइड से इस तरह से प्रेस करके इसको अंदर डालते जाएंगे, ये चला जाएगा। तो ये थोड़ा सा फैल गया है तो इसको हम अंदर कर लेते हैं। फिर प्रोसेस सारा आपको हम बता देंगे ताकि आप लोग को कहीं से कोई प्रॉब्लम ना हो। और ये मैकेनिक भाई या कस्टमर राइडर वगैरह जो होते हैं वो खुद से इसको इंस्टॉल कर सकते हैं अपने घर में कुछ ही टूल्स के मदद से। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इसको अंदर करते हैं क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो रही। ये देखिए एकदम प्रॉपर बैठ गया। अब इसके जो ये ब्रैकेट है इस पर ल्यूब्रिकेट कर लें ताकि इसका रिमूव बढ़िया से अंदर बाहर हो। तो इसको ल्यूब्रिकेट करते हैं फिर अंदर करते हैं। तो दोस्तों अब सारे चीज़ों को फिटिंग करते हैं क्योंकि डिस्क पैड के ऊपर अलग से वीडियो बना रखे हैं, वो वीडियो नहीं देखें नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। चलिए डिस्क का सारा सेटअप फिटिंग करते हैं, फिर आपको एक्चुअल sound सुनाते हैं या चला गया।
तो दोस्तों इसको कंप्लीट कर चुके हैं फिटिंग और आप देख पा रहे हैं ना इसमें एक ज़रा सा मोमेंट है, ना हिल रहा है, ना कहीं से sound आ रहा है। तो एक्चुअल जो प्रॉब्लम होता है यही रबर से होता है। आप अदर जगह बिना देखे यानी बैरिंग चेक किए बिना, मतलब पहले बैरिंग ना चेक करें, पहले फिर फ्रॉक असेंबली ना खोलें, सबसे पहले एक बार डिस्क के कैलिपर को चेक कर लें, यहीं से इशू होता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको कुछ सीखने को मिला हो इस वीडियो से। अगर थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि पर डे इसी तरह से टेक्निकल वीडियो लाते रहें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching. और कोई भी बाइक रिलेटेड वीडियो चाहिए तो वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हैं।